Prabhas और Nag Ashwin की बहुप्रतीक्षित अखिल भारतीय परियोजना Kalki 2898 AD ने अपने भव्य शीर्षक और teaser launch के साथ अमेरिका में San Diego Comic-Con कार्यक्रम में धूम मचा दी। यह फिल्म दर्शकों के लिए पहले कभी ना देखे गए सिनेमाई दृश्य का वादा करती है और इसने प्रशंसकों के बीच जबरदस्त उत्साह पैदा किया है। teaser में Prabhas और Deepika Padukone के साथ साथ महान Bollywood superstar Amitabh Bachchan, वरिष्ठ अभिनेता Pasupathi और कई अन्य प्रमुख कलाकारों सहित कई स्टार कलाकार शामिल थे। हालांकि एक उल्लेखनीय अनुपस्थिति Kamal Haasan की थी, जो मुख्य प्रतिपक्षी की भूमिका निभाते हैं। इवेंट के दौरान जब teaser में Kamal Haasan की अनुपस्थिति के बारे में सवाल किया गया तो निर्देशक Nag Ashwin ने दिलचस्प ढंग से कहा कि अभिनेता वास्तव में video में मौजूद हैं, लेकिन उनकी उपस्थिति रहस्य में डूबी हुई है। इस गुड प्रतिक्रिया ने प्रशंसकों को किसी भी छिपे हुए सुराग का पता लगाने के लिए झलक video को दोबारा देखने के लिए उत्सुक और उत्सुक बना दिया। Kalki 2898 ईस्वी का कथानक एक अनूठे विषय के इर्द गिर्द घूमता प्रतीत होता है, जो Hindu पौराणिक कथाओं, विशेष रूप से भगवान विष्णु के टेन when अवतार Kalki की अज्ञात अवधारणाओं के साथ भविष्य के तत्वों को जोड़ता है। जैसा कि शीर्षक से पता चलता है, फिल्म एक आकर्षक क्षेत्र में उतारने का वादा करती है जहां भविष्य पौराणिक कथाओं की कालातीत दुनिया से टकराता है। वैजयंती मूवीज द्वारा निर्मित इस महत्वाकांक्षी विज्ञान फाई थ्रिलर का बजट लगभग 500 करोड़ रुपए है, जो इसे भारतीय सिनेमा इतिहास में सबसे अधिक बजट वाली फिल्मों में से एक बनाता है। आइटेन बड़े निवेश के साथ प्रशंसकों और फिल्म प्रेमियों को फिल्म की निर्माण गुणवत्ता और दृश्य प्रदर्शन के लिए समान रूप से उच्च उम्मीदें हैं। Prabhas और Deepika Padukone के अलावा Kalki 2898 AD में प्रभावशाली कलाकारों की टोली है, जिसमें दुर्जी प्रतिपक्षी के रूप में Kamal Haasan भी शामिल हैं। दिशा पटानी भी फिल्म में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए तैयार हैं, जिससे परियोजना में और स्टार पावर जुड़ जाएगी। फिल्म के लिए संगीत संतोष नारायणन द्वारा तैयार किया गया है, जिनसे एक आकर्षक साउंडट्रैक और मूल को बनाने की उम्मीद है जो फिल्म के भविष्य और पौराणिक विषयों का पूरक होगा।